आज मैं आपको अपने गार्डन में जो मेडिशनिल प्लांट लगाए हैं उनके बारे में बताना चाहूंगी अगर हम उसका इस्तमाल अगर करते हैं तो हमारे इम्यून सिस्टम करते हैं हमारी प्रती रोधकशमता को बढ़ाते हैं इसका अगर हम डेली करें तो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं तो सबसे पहले एक तो अजवाइन का जो पौधा है वो बहुत फायदा करता है ये कड़ी पत्ता, ये बेसल, ये आमला, ये पान, ये अलोवेरा, ये तुलसी और ये विनका का है सदा बहार इसके बहुत फायदे होते हैं ये अश्वगंधा तो इसके बारे में आज मैं आप को डिटेल से बताने वाली हूँ ये अश्वगंधा का पौधा है और ये इसके बहुत ही हरबल बैनेफिट्स हैं ये आश्वदिये गुणों से भरपूर है ये हमारी मानसिक पनाव को दूर करता है अगर हम इसकी पतियां लें और उसका इस्तमाल करें तो ये हमारे कई सार आई बिमारियों को दूर करता है जैसे डाइबेटीज और अर्थराइटिस में उनको कम करने में साहता प्रदान करता है और हमारी मसल्स को टाकत भी प्रदान करता है इसकी पतियों का फूल का और जड़ का इस्तमाल किया जाता है यह अजवाइन का पौधा है अजवाइन हमारे पाचन कंतर को मजबूत करता है और इसके अंदर एसिडिटी को दूर करता है और दो पत्ता अगर डेली हम खा लें तो यह हमारे जो पेट में गैस बनती है उसको दूर करता है और इसका इस्तमाल कई रूप में किया जाता है जैसे अगर हम पकोड़े बनाते हैं तो उसमें इसकी पत्यों को काट के डाला जा सकता है और जब कभी पराठा बनाएं तो उसमें अजवाइन की जगे इसके पत्तों को डाला जाएं तो ये हमारा फायदा करता है और ये हमारी रोग, प्रति, रोधक, शम्ता को भी बढ़ाता है ये है मीठा नीम कहते हैं इसको और ये हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही लाबदायक है इसमें ये जादातर इस्तमार साउथ इंडिया में होता है उनकी हर डिशिस में इसका इस्तमाल किया जाता है तो को खाने से हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है और इसका स्वाद बहुत ज़्यादा होता है और स्वगंधित भी होता है इसको कड़ी में अगर हम डालते हैं तो उसमें बड़ी खुश्पू आती है यह मोटापा को भी कम करता है और आखों की रोशनी बढ़ाता है और इसका इस्तवाल भी हमारे इसमें विटामिन्स को पूरा करने में किया जाता है यह नेक्स्ट है यह हमारा पान का पत्ता पान जो है हमारे हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है और यह माउथ रिफ्रेशनर का भी की तरह इसका इसका इस्तमाल किया जाता है और यह सारे विटामेन, मिनरल्स, प्रपर्टीज होती हैं, यह मुग की दुरगंद को भी बहुत दूर करता है, अगर इसको हम खाते हैं, तो यह हमारे खाने के बाद हाजमा का काम करता है, और यह कई सारी बिमारियों में इसका इस्तमाल होता है, जैसे सांस की कोई तकलीफ हो, या स इस्तमाल किया जाता है, यह हमारे लिवर को ठीक करता है, और इसका कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्री में भी इसका बहुत इस्तमाल होता है, जो कई सारी स्किन की बिमारियों होती हैं, वो इसके इसके इस्तमाल करने से दूर होती हैं, और इसका जूस लेने, अगर मॉर्निंग होते हैं उसको भी दूर करता है और एंटी रिंखल का काम करता है ये और सकिन में ग्लो Вас लाता है और ये तुलसी का पॉधा है तुलसी तो हर घर में इस्तमाल की जाती है यह हमारा जो इसकी पूजा भी की जाती है सर्दी जुखाम में और गले खराब में इसका इस्तमाल किया जाता है चाय में डालके इसका हम चाय बनाते हैं तो यह बहुत पैदेमन करता है और हमारे गले को ठीक करता है और जो भी कोई infection होता है उसको भी दूर करता है यह विंका का पौधा है यह हमारे blood pressure को नियंतरित क या इसके flowers को morning में खाली पेट खा लें तो इससे diabetes को कम करने में सहता मिलती है और यह cancer जैसे रोग को भी दूर करता है तो इसका इस्तमाल high blood pressure को कम करने में और diabetes और cancer जैसे रोगों से दूर करने में इस्तमाल किया जाता है यह हमारा आवला आवला जो है उस बहुत ही सहत बंद होता है यह vitamin C और A होता है इसके अंदर और यह antioxidant का काम करता है यह हमारे digestion को और gas acidity को दूर करता है और skin जो है हमारी इससे healthy बनती है और इसमें wrinkles नहीं आती hair fall को ठीक करने में यह हमारी सहता करता है इसके इसके इस्तमाल से eyesight भी बहुत अच्छी होती है और fat burn करता है और weight loss भी करता है इसमें बहुत ज़्यादा fiber होता है इसका तो जरूर डेली इस्तमाल करना चाहिए यह औशदिये गुन से पूर्ण है यह हमारी शमता को प्रतिरो करता है इसका दोस्तों इसका इस्तमाल जरूर करना चाहिए अपने गार्डन में यह जो इतने भी medicinal plants है इनका इस्तमाल जरूर करना चाहिए अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए और comments देना ना भोले thank you for watching my video